सभी मसीही भाई बहनों को परमेश्वर के नाम में जय मसीह की। धन्यवाद परमेश्वर का जो परमेश्वर ने हमें सुंदर समय दिया और सुंदर मौका दिया। इस बात के लिए हम परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं। आइए हम परमेश्वर के वचन से कुछ बातों को सीखेंगे। मत्ती 10:26, इसमें लिखा है, किससे डरे। parmeshwar ka vachan कहता है, इसलिए मनुष्यों से मत डरना, क्योंकि कुछ ढका नहीं जो खोला ना जाएगा, और ना कुछ छिपा है जो जाना ना जाएगा। parmeshwar ka vachan कहता है कि हम जो कुछ भी करते हैं, जो कुछ हमारे जीवन में होती हैं, वो सब परमेश्वर जानता है। जब हम अपने जीवन में कोई गलत कार्य करते हैं तो हमें लगता है कि हमें कोई नहीं देख रहा है, हम जो भी करते हैं कोई देखने वाला नहीं है। लेकिन हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हम जो कुछ भी करते हैं इन सब का लेखा हमें परमेश्वर को देना पड़ेगा। परमेश्वर जो सृष्टि करता है, जिसने आकाश और पृथ्वी को बनाया, जो हमारी मन की बातों को जानता है, तो हमारे एक्टिविटियों को, हमारे क्रियाकलापों को जो हम अपने जीवन में करते हैं कैसे ना जानेगा। इसलिए parmeshwar ka vachan बताता है कि कुछ भी ढका नहीं जो खोला ना जाएगा। परमेश्वर सब कुछ जानता है। 27 आयत में लिखा है, जो मैं तुमसे अंधियारे में कहता हूँ उसे तुम उजियाले में कहो, और जो कानों कान सुनते हो उसे छतों पर से प्रचार करो। parmeshwar ka vachan बताता है कि जो परमेश्वर ने हमें आज्ञा दी है उसका पालन हमें करना चाहिए। जैसे परमेश्वर का दास मूसा, जो कि परमेश्वर का भय मानता था, परमेश्वर ने जो जो कहा उसने परमेश्वर की आज्ञाओं को माना, परमेश्वर की आज्ञाओं का उल्लंघन नहीं किया। वो परमेश्वर के भय में चलता रहा, जिसका प्रतिफल उसे मिला। पूरे इस्राएली मिस्र देश से आज़ाद हो गए, जो कई सालों से मिस्र के राजा फिरौन के बंधक में थे। यहोवा ने पूरे इस्राएलियों को आज़ाद कराया, क्योंकि उन लोगों ने परमेश्वर के भय को माना, परमेश्वर का डर उनके अंदर था। मेरे प्रियो, हमारे अंदर भी परमेश्वर का भय रहना चाहिए और जो काम हमें परमेश्वर ने सौंपा है उसे हमें बखूबी निभाना चाहिए, उसे आगे बढ़ाना चाहिए। हमारे अंदर जो भी परमेश्वर ने हमें वरदान दिया है उसके जरिए हमें आगे बढ़ना चाहिए और और लोगों के जीवन को भी बदलना चाहिए। parmeshwar ka vachan हमें बताता है कि जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती वो काट दी जाएगी।
इसलिए अगर परमेश्वर ने हमें चुन लिया है, हमारे जीवन को बदला है, तो हमारा यह कर्तव्य बनता है कि हमें दूसरों के जीवन भी बदलने चाहिए। हमें परमेश्वर का सुसमाचार और लोगों के बारे में भी और लोगों के बीच में भी सुनाना है, ताकि उन लोगों का जीवन भी बदले। हमारे कई भाई बहन ऐसे हैं जो परमेश्वर के नाम को भी नहीं जानते, वो परमेश्वर से अभी दूर हैं। तो हमारा यह कर्तव्य बनता है कि हमें औरों के जीवन को भी बदलना है। इसलिए हमें परमेश्वर का भय मानना है और जो आज्ञा परमेश्वर ने दी है उसके ज़रिए हमें आगे बढ़ना है। इस वचन के द्वारा परमेश्वर आप सभी को बहुतायत की आशीष दे। आमीन।